देश में गेहूं का स्टॉक कम होने और कीमतों में बढ़ोतरी की आशंकाओं को खारिज करते हुए केंद्र सरकार ने कहा है कि देश में में गेहूं की कोई कमी नहीं है। केंद्र ने जमाखोरी रोकने के लिए गेहूं की स्टॉक लिमिट भी आज से ही लागू कर दी है। गेहूं के खुदरा और थोक विक्रेताओं, फूड प्रोसेसर, मिलर्स को निर्देशित किया गया है कि गेहूं की स्टॉक लिमिट को पोर्टल पर आज से ही खुलासा करना होगा। इसके अलावा बताया गया कि चने और अरहर दाल की थोक कीमतों में दो सौ रुपये प्रति क्विंट तक की गिरावट आई है। वहीं खाद्य तेल की कीमतों में इजाफे की संभावना से इनकार किया गया है। खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग के सचिव संजीव चोपड़ा ने सोमवार को कहा है कि देश में गेहूं की कोई कमी नहीं है। उन्होंने कहा कि सरकार ने गेहूं पर स्टॉक सीमा लगा दी है, जो आज से शुरू हो रही है। खुदरा विक्रेता, फूड प्रोसेसर और थोक विक्रेता स्टॉक बनाए रखेंगे और स्टॉक सीमा के अनुसार पोर्टल पर इसका खुलासा करेंगे। थोक विक्रेता तीन हजार टन, खुदरा विक्रेता दस टन, बड़ी बिजनेस चेन वाले खुदरा विक्रेता प्रति आउटलेट दस टन स्टॉक मेंटेन करेंगे। बैकस्लैश। उन्होंने कहा कि हम आवश्यकता के आधार पर स्टॉक लिमिट की समीक्षा करेंगे। गेहूं के दाम स्थिर रखने के लिए कदम उठाए जाएंगे। हमारे पास पिछले साल से केवल तीन लाख मीट्रिक टन स्टॉक कम है। 2024 से 25 में कीमतें स्थिर रखी जाएंगी। हमारे पास सभी उपकरण उपलब्ध हैं। सरकार के पास सभी विकल्प खुले हैं, कोई विकल्प बंद नहीं है। बैकस्लैश। उपभोक्ता मामले विभाग की सचिव निधि खरे ने कहा कि जब से हमने तुअर और चना दालों पर स्टॉक सीमा लगाई है, तब से बाजार में इसका असर देखने को मिल रहा है और कीमतें नीचे आ रही हैं। अच्छी बारिश की भविष्यवाणी सहित कई ऐसे कारक हैं जो कीमतों को नियंत्रित रखने में हमारी मदद कर रहे हैं। सचिव संजीव चोपड़ा ने कहा कि गेहूं की कमी नहीं है, भरपूर गेहूं के पैदावार और खरीद हुई है। हम स्टॉक लिमिट इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि लगातार मीडिया में खबरें आ रही है कि सरकार के पास स्टॉक नहीं है। एक रिपोर्ट आई थी कि सार्वजनिक वितरण के लिए भी हमारे पास अनाज नहीं है। इसकी वजह से ट्रेडर्स की ओर से जमाखोरी की जा रही थी। जमाखोरी रोकने के लिए हमने स्टॉक लिमिट लगाई है। Bureau report, market times TV.